सबसे पहले मैं दिल्ली के बेटे, दिल्ली के इतिहास में सबसे लोक्त्रिय मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी, आम आदनी पार्टी के नेता, मेरे भड़े भाई और राजनेतिक गुरू अर्विंद केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे पर भरोसा किया और मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी सौपी, दिल्ली के लोगों की देखरेक की जिम्मेदारी सौपी लेकिन आज मैंने मुझे मंत्री के तौर पे शपत ग्रहनद जरूर किया है लेकिन ये मेरे लिए, हम सब के लिए एक बहुत भावक्षण है जब अर्विंद केजरिवाल जी दिल्ली के मुझे मंत्री नहीं है अर्विंद केजरिवाल जी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने पिछले दस सालों में दिल्ली की तस्वीर को बदर डाला जिन्होंने पिछले दस सालों में दिल्ली की आम लोगों की जिन्दगी को बदर डाला अर्विंद केजरिवाल जी वो व्यक्ति हैं जिनूने दिल्ली में रहने वाले एक आम इनसान का एक गरीब इनसान का दर्द समझा उनके रोज रोज का संगर्श समझा उन्होंने समझा कि एक आम परिवार के लिए किस तरहां से अपना घर चलाना मुश्किल होता है अर्विन केजरिवाल जी वो व्यक्ति हैं चिन्होंने दिल्ली वालों को फ्री बिजली दी 24 घंटे बिजली दी अर्विन केजरिवाल जी वो व्यक्ति हैं चिन्होंने दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों का भविश्य बदर डाला उनको जिन्दगी में एक नया अवसर आगे बढ़ने का अवसर दिया अर्विन केजरी वाजी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने दिल्ली की महिलाओं को शिक्षा में रोजगार में आगे बढ़ने का मौका दिया फ्री बस यात्रा दे के अर्विंद केजरी वाल जी वो व्यक्ति हैं जिनकी वजह से आज दिली के लोगों को अपने परिवार के सदस्य का इलाज करवाने के लिए अपने गहने नहीं गिर्वी रखने पड़ते अपने घर नहीं गिर्वी रखने पड़ते क्योंकि सरकारी अस्पतालों में अच्छा इलाज होता है तो जब अर्विंध केज़्रीवाल जी दिल्ली के मुख्य मंद्ट्री नहीं रहते तो यह हम सब के लिए एक बहुत मुश्किल और एक भावुग खड़ी है आज क्यों अर्विन केज्री वाल जी दिल्ली के मुक्य मंत्री नहीं, क्योंकि भारतिय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने, अर्विन केज्री वाल लेकिन अर्विन केजरीवाल जी टूते नहीं अर्विन केजरीवाल दबे नहीं अर्विन केजरीवाल जी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी एक ऐसे कानून में जमानत दी जिसमें पी-म-ले में जमानत मिलना लगबग असंभव होता है और सुप्रीम कोट ने ना सिर्फ उन्ह बेल दी बल्कि बेल देते हुए केंद्र सरकार के मुँपे तमाचा मारा और कहां कि अर्वेंद केजरिवाल जी कि गिरफ तारी एक दुरभावना के तहत हुई थी ये कहां कि केंद्र सरकार की एजिंसी सी बी आई E.D. पिंजरे में बंद एक तोते की तरह हैं जो सिर्फ अपनी मालिक की आवाज में बोलती है हो सकता है कि कोई और निता होता तो उनके लिए अदालत का ये फैसला काफी था और वो तुरंट जाके मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठ चाके लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने इस देश की राजनीती में एक इमानदारी और नैतिकता की मिसाल कायम करते हुए मुख्यमंत्री की कुरसी से इस्तीफा दे दिया उन्होंने कहा कि मेरे लिए सिर्फ अदालत का फैसला काफी नहीं है मैं जन्ता की अदालत में जाओंगा और जब तक दिलनी की जन्ता मुझे नहीं कहती के मैं इमानदार हूँ तब तक मैं मुख्यमंत्री की कुरसी पे नहीं बैठूँगा मुझे नहीं लगता कि इस देश के इतिहास में या शायद इस दुनिया के इतिहास में ऐसा कोई नेता रहा होगा ऐसी इमानदारी और नहतिकता की मिसाल रही होगी चो आज अर्विंद केज्रिवाल ने देश और दुनिया के सामने रखी है अब हम सभी दिल्ली वालों को मिलकर एक ही काम करता है अर्विंद केज्रिवाल जी को फिर से फरवरी में होने वाले चुनाव में दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाना है अगर दिल्ली के लोग अर्विंद के एज्रीवाल जी को दिल्ली का मुख्यमंत्री नहीं बनाते तो जो फ्री बिजली आज दिल्ली वालों को मिल रही है भातिय जंता पाटी अपना शड्य अंतरच के उसको खतम कर देगी जो सरकारी स्कूल अर्विंद केजरी वाल जी ने सुधा रहे हैं वो फिर से बद्धाल हो जाएंगे मुहला क्लिनिक बंद हो जाएंगे हस्पतालों में इलाज बंद हो जाएगा महिलाओं की फ्री बस यातरा बंद हो जाएगी तो दो करोड दिल्ली वालों को मिल कर फिर से अर्विंद केजरी वाल जी को दिल्ली का मुख्यमंतरी बनाना है अगले चार महीने के लिए मेरा यही काम रहेगा कि जो दिल्ली वाले परिशान रहे पिछले एक डेड़ साल में जब से भारतिय जंता पार्टी का शड्यंत्र शुरू हुआ जब से भारतिय जंता पार्टी ने एक एक करके हमारे नेताओं को जेल में डालना शुरू किया जब से भारतिये जनता पार्टी ने एक एक करके हमारे मंत्रियों को जेल में डालना शुरू किया जब से भारतिये जनता पार्टी के जब से अर्विंद केजरीवाल जी जेल गए दिल्ली वाले भी परिशान हो भारतिय जनता पार्टी ने दिल्ली वालों के पानी के बिलहम ठीक करना चाहते थे उन्होंने उस काम को रोक दिया भारतिय जनता पार्टी ने जो सड़क के रिपेर के काम है वो रोक दिया भारतिय मैं आज आपको आश्वासन दे रही हूं कि अब अर्विंद केज्रिवाल जी जेल से बाहर आ गए हैं और उनके मार्ग दर्शन में दिल्ली में कुड़ा भी उठेगा सडकें भी ठीक होंगी पानी के बिल भी ठीक होंगे दिल्ली में जो सीवर की समस्या है वो भी ठीक होगी जो दवाईया नहीं मिल रही हैं उसको भी हम ठीक करेंगे मैं दिल्ली वालों को यह आश्वासन देना चाहती हूं कि अब अर्विंद केज्रिवाल जी जेल से बाहर हैं भारतिय जनता पार्टी का कोई भी शड्यंत हम सफर नहीं होने देगे